नमस्कार, आप देख रहे हैं समाचार इंडिया, मैं हूं आपके साथ आकांक्षा बिष्ट। ले चलते हैं बॉलीवुड के कुछ अपडेट्स की तरफ। ओमंग कुमार की डायरेक्टोरियल PM Narendra Modi अपनी रिलीज से पहले ही विवादों और मुसीबतों से घिर चुकी है। बायोपिक में PM मोदी का रोल निभा रहे एक्टर विवेक ओबरॉय सबसे पहले तब एक्सपोज हुए जब कोबरा पोस्ट के स्टिंग ऑपरेशन के दौरान विवेक ने पॉलिटिकल पार्टी से पैसे लेकर अपने सोशल अकाउंट से उस पार्टी का प्रचार कर अपने फैंस तक गलत मैसेज पहुंचाने की डील की। उसके बाद फिल्म के क्रेडिट लिस्ट में गीतकार जावेद अख्तर का नाम बिना उनकी जानकारी के डाला गया, जिसको लेकर काफी विवाद हुआ। यहां तक कि खुद जावेद अख्तर और शबाना आजमी ने इस बात पर खेद व्यक्त किया। इस बायोपिक का राज ठाकरे की पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने भी विरोध किया। पार्टी का आरोप था कि फिल्म चुनाव 2019 के तहत आचार संहिता का उल्लंघन करती है। इसके बाद खुद दिल्ली के निर्वाचन कार्यालय ने इस फिल्म को आचार संहिता का उल्लंघन माना और पूर्वी दिल्ली के निर्वाचन अधिकारी के महेश ने फिल्म PM Narendra Modi के विज्ञापन प्रकाशन के प्रोडक्शन हाउस, म्यूजिक कंपनी और दो समाचार पत्रों को 20 मार्च को स्वतः नोट जारी किए। संबंधित पक्षों को जवाब देने के लिए 30 मार्च तक का समय दिया गया है। आपको बता दें कि फिल्म की रिलीज डेट पहले 12 अप्रैल आई थी, लेकिन अब फिल्म को 5 अप्रैल को रिलीज किया जा रहा है। चुनाव के इस माहौल में इस तरह की फिल्में रिलीज करने के कई मतलब निकाले जा सकते हैं। हालांकि प्रोड्यूसर्स का कहना है कि ये फिल्म पब्लिक डिमांड पर लाई जा रही है। तमिल एक्टर राधा रवि अपनी एक्टिंग के अलावा अपने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स के लिए भी काफी सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन इस बार राधा रवि का एक्ट्रेस नयनतारा पे ये इनडिसेंट स्टेटमेंट यानी अभद्र बयान भारी पड़ गया। सोशल मीडिया पर भूरी भरी सुनी अलग और जीएम के पार्टी से निकाले गए अलग। दरअसल राधा रवि ने अपनी आने वाली फिल्म के ट्रेलर लॉन्च में महिलाओं पर आपत्तिजनक बयान दिया। राधा रवि ने नयनतारा को लेकर कहा, वो एक भूत के तौर पर काम करती है, फिर सीता के तौर पर भूमिका निभाती है। पहले लोग सीता जैसी भूमिका के लिए केवी विजया जैसे लोगों का चुनाव करते थे, लेकिन अब किसी को भी सीता जैसी देवी बनने के लिए ले लिया जाता है। उन्हें ऐसे लोगों को लेना चाहिए जिन्हें देखते ही मन में उनके प्रति श्रद्धा का भाव जगे, उनको नहीं जो लोगों के साथ सोती फिरती हो। इस बयान की देरी थी कि सोशल मीडिया पर एक्टर्स से लेकर हर किसी ने राधा रवि को जमकर सुनाया। इससे पहले भी राधा रवि ऐश्वर्या के बारे में भी अपना बयान दे चुके हैं कि अगर उन्हें सिर्फ हिंदी बोलनी आती तो उन्हें ऐश्वर्या के साथ रेप सीन करने का मौका मिल पाता। बाजीराव मस्तानी और पद्मावत जैसी लव स्टोरीज के बाद अब संजय लीला भंसाली दो राइटर्स की लव स्टोरी लेकर आ रहे हैं।
रिपोर्ट्स के मुताबिक संजय लीला भंसाली, साहिर लुधियानवी और अमृता प्रीतम, जिनकी कहानी हमेशा से चर्चा में रही है, उनके प्यार को दर्शकों के बीच रखने के लिए काफी लंबे समय से काम कर रहे हैं। खबरों के मुताबिक अभिषेक बच्चन फिल्म में साहिर लुधियानवी के रोल में नजर आएंगे और वहीं तापसी पन्नू अमृता प्रीतम के किरदार में नजर आएंगी। हालांकि इस बात की अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन फिल्म मनमर्जियां से अभिषेक और तापसी की जोड़ी को काफी पसंद किया जा रहा है। सुनील शेट्टी के बेटे आहान शेट्टी बॉलीवुड में तेलुगु की ब्लॉकबस्टर फिल्म RX 100 के रीमेक से अपना डेब्यू करने जा रहे हैं। फिल्म में आहान के अपोजिट तारा सुतारिया होंगी। फिल्म का डायरेक्शन तिग्मांशु धूलिया कर रहे हैं। फिल्म की शूटिंग जल्द ही शुरू होने वाली है। आपको बता दें, तारा सुतारिया इस फिल्म के अलावा स्टूडेंट ऑफ the year 2 में भी कार्तिक आर्यन और भूमि पांडेकर के साथ दिखाई देंगी। Kabir Khan directorial 83 Indian cricket team के वर्ल्ड कप जीतने पर बन रही फिल्म, जिसमें former team captain Kapil Dev के किरदार में नजर आएंगे रणवीर सिंह। फिल्म की शूटिंग जोरों पर है और कपिल देव आजकल रणवीर सिंह को क्रिकेट टिप्स भी दे रहे हैं। इसी बीच कपिल देव की 23 साल की बेटी आम्या ने भी फिल्म को as an assistant director join कर लिया है। आपको बता दें, फिल्म की रिलीज डेट शिफ्ट होकर 10 अप्रैल से 2020 हो चुकी है।